Hi, welcome to tech buzz therapy. आज हम इस video में देखेंगे AnyDesk का टाइम पीरियड हो जाने के बाद, फ्री लाइसेंस का जो टाइम पीरियड रहेगा वो हो जाने के बाद फिर उसको कैसे हम रिन्यू कर सकते हैं, हम इस video के अंदर देखेंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं ऐसा टाइम स्टार्ट हो जाएगा, ये आपको डिस्टर्ब करते रहेगा। अभी first time ten seconds, twenty seconds, thirty seconds ऐसा बढ़ते रहेगा। तो हम इसको कम्प्लीटली कैसे क्लोज़ करेंगे हम इस video के अंदर देखेंगे। आप हमारे इस चैनल पे नए हो तो हमारे इस चैनल को SCRIBE कर दीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। उसके लिए पहले हम यहाँ पे सी ड्राइव में जाएंगे। सी ड्राइव में जाने के बाद यहाँ पे हम सर्च करेंगे AnyDesk। यहाँ पे आपको देखेंगे, यहाँ पे आप यहाँ पे राइट साइड में सर्च करेंगे AnyDesk। AnyDesk search करने के बाद आपको यहाँ पे इसके अंदर यूज़र्स के अंदर ऐप डाटा और रोमिंग के अंदर ये बैठा हुआ रहेगा। तो हम यहाँ से इसको डिलीट करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो पहला वाला फोल्डर है AnyDesk, इसके अंदर आप यहाँ पे यूज़र और यूज़र नेम और यहाँ पे ऐप डाटा रोमिंग है, उसके ऊपर क्लिक करेंगे। हम राइट क्लिक करके इसके लोकेशन में जाएंगे, फोल्डर लोकेशन के अंदर नीचे लास्ट के अंदर फोल्डर लोकेशन, इसके अंदर यहाँ पे आपको राइट क्लिक करके डिलीट कर देंगे। हम यहाँ पे इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और डिलीट कर देंगे। तो इसका और एक भी फोल्डर रहेगा तो हम उसको भी डिलीट करेंगे। उसके लिए फिर से हम सी ड्राइव के अंदर विंडोज़ फोल्डर में जाएंगे। विंडोज़ फोल्डर में जाने के बाद यहाँ पे आपको सिस्टम थर्टी टू सर्च करना है। हम यहाँ पे सिस्टम, सिस्टम थर्टी टू सर्च करने के बाद इस पर डबल क्लिक करके ओपन करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको फोल्डर सर्च करना है ड्राइवर स्टोर। यहाँ पे आपको यहाँ पे ड्राइव स्टोर पे भी क्लिक करेंगे। इसके अंदर यहाँ पे फाइल रिपोजिटरी पे जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं AnyDesk का फोल्डर आपको दिखाई देगा। हम इसके ऊपर राइट क्लिक करके डिलीट करेंगे, लेकिन ये डिलीट नहीं होगा क्योंकि इसके अंदर परमिशंस देना पड़ेगा। तो उसके लिए हम राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ के अंदर जाएंगे। प्रॉपर्टीज़ के अंदर जाने के बाद यहाँ पे आपको सिक्योरिटी के अंदर यहाँ पे यहाँ पे आपको नहीं होगा, तो उसके लिए हम एडवांस में जाएंगे। एडवांस में जाने के बाद यहाँ पे ओनरशिप चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको देखें चेंज पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है एवरीवन, या तो आप अपना यूज़र सेलेक्ट कर सकते हैं या तो हम यहाँ पे एवरीवन भी सिलेक्ट करके कर सकते हैं। तो यहाँ पे अप्लाई करके ओके करेंगे। ओके करने के बाद हम यहाँ पे फिर से उसको सिक्योरिटी के अंदर यहाँ पे एडिट वाले ऑप्शन में हम का, पहले हम यहाँ पे एडवांस में गए थे, यहाँ से चेंज करके हम एवरीवन कर दिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं एवरीवन यहाँ पे है। तो उसके बाद हम इसको क्या करेंगे, फिर यहाँ पे हम पहले जो एडिट में जाएंगे, यहाँ पे आपको इसको एवरीवन को सेलेक्ट करके फुल परमिशन देना है। उसके बाद ओके करेंगे, यहाँ से आप डिलीट कर देंगे, अभी डिलीट हो जाएगा। तो अब हम फिर इसको क्लोज़ करके AnyDesk रन करके देखते हैं, कुछ रिमोट डेस्कटॉप कनेक्ट करके देखते हैं चलता है कि नहीं। तो हम यहाँ पे AnyDesk ओपन करेंगे। AnyDesk ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ भी एक कंप्यूटर को रिमोट पे लेंगे तो फिर से वो टाइम आपको स्टार्ट होगा कि नहीं हम देखेंगे। ये मेरा दूसरा वाला कंप्यूटर मैं आपको AnyDesk से कनेक्ट कर रहा हूँ रिमोट पे। देखिए आप डायरेक्टली कनेक्ट हो चुका है, वो, वो टाइम स्टैम्प नहीं आया। तो आपको इस तरह से आपको कम्प्लीटली हम अपने पीसी से ले जाके रिमूव करके फिर से AnyDesk इंस्टॉल करके फिर यूज़ कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। ऐसे ही videos के लिए हमारे इस चैनल को SCBRIBE कर दीजिए, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much.